Hello class 9th, welcome to learn with Zenith Guru. मैं हूं nikkipandit और आज का हमारा टॉपिक है chemical classifications of matter. Matter को हम केमिकली कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं? तो matter को क्लासीफाई करते हैं हम pure substance and impure substance में। क्या हो जाएगा यहाँ पे? Pure substance and impure substance. Pure substance and impure substance, ठीक है। प्योर सब्सटेंस को हम फर्दर क्लासीफाई करते हैं एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स में, राइट। एंड एलिमेंट्स भी फर्दर क्लासीफाई होता है किसमें? Metal, non metal and metalloid. Clear? Metal, non metal and metalloid. Impure substance की बात करें तो इम्प्योर सब्सटेंस को हम टू वे में कैटेगराइज करते हैं, homogeneous and heterogeneous. Homogeneous and heterogeneous. अब हम इसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में सिर्फ हम डिस्कस करने वाले हैं कि प्योर सब्सटेंस क्या होता है एंड लेटर ऑन एक एक टॉपिक आपको मिलता रहेगा। क्लियर? सो प्योर, प्योर से हम क्या समझते हैं? देखो, हमारे लिए जो प्योर का मतलब है, ज़रूरी नहीं है कि साइंस की टर्म में वो भी प्योर ही हो, राइट? हमारे अकॉर्डिंग प्योर क्या है कि कुछ कंटामिनेशन ना हो, किसी चीज़ में कोई मिलावट ना हो, वो हमारे लिए प्योर है, right? But in terms of science pure का मतलब होता है कि एक ही टाइप की चीज़ अगर मिली हो, मतलब एक ही टाइप की चीज़ से वो पूरे ही, अ, हम बोल सकते हैं जो सब्सटेंस है वो मिलके बना हो, दैट मीन्स द प्योर। या फिर अगर दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस से मिलके बना है तो उनका फिक्स रेशियो होना चाहिए, तभी हम बोलेंगे प्योर है, otherwise it is not pure, है ना। सो, दोनों का मतलब हम समझते हैं। फॉर कॉमन पीपल हम अपनी बात करते हैं। For common people pure means without any adulteration. Adulteration का मतलब होता है मिलावट। फ्री फ्रॉम अनवांटेड इम्प्योरिटीज। हमारे अकॉर्डिंग प्योर का मतलब होता है कि कुछ भी मिलावट नहीं होना चाहिए, कुछ भी अनवांटेड इम्प्योरिटीज, अ, किसी सब्सटेंस के अंदर नहीं होनी चाहिए। That means that is pure for us, right? But in terms of science, science की टर्म में क्या है? For a scientist material which contain particles of only one kind, ध्यान से, material which contain particles of only one kind and has a definite set of properties is called pure substances. या तो एक ही मटेरियल से मिलके बना हो, ठीक है। और अगर एक मटेरियल से मिलके नहीं बन सकता है तो दो या फिर दो से ज्यादा मटेरियल से मिलके बना होगा, लेकिन उनका कॉम्पोजिशन फिक्स होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कि, किसी भी कॉम्पोजिशन में लेके हमने उस सब्सटेंस का फॉर्मेशन कर दिया and that is the pure substances, no, ऐसा नहीं होगा, राइट। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमारे पास अगर सिल्वर है तो उसमें सारे कॉम्पोजिशन जो होने चाहिए वो सिल्वर के ही होने चाहिए, हर चीज़ सिल्वर ही होनी चाहिए, कोई दूसरा उसमें एलिमेंट नहीं होना चाहिए। अगर है तो उसका रेशियो फिक्स होना चाहिए और वो कभी चेंज नहीं होना चाहिए। That is the pure substances, right. Gold, sulphur, देखो कार्बन डाइऑक्साइड, अभी कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, इसमें कार्बन भी है ऑक्सीजन भी है, but when we form carbon dioxide क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड करने के लिए एक कार्बन दो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है हमें। ऐसा कभी नहीं होगा कि मुझे कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला लिखना होगा और I will write C O three, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। ये तो हमारे दिमाग में फिक्स है कि कार्बन डाइऑक्साइड है तो एक कार्बन और दो ऑक्सीजन ही होने चाहिए, हम उसको चेंज नहीं कर सकते। ये था एटम में। अगर इनके मास की बात करें तो मास विल नेवर चेंज। कैसे? कार्बन का मास कितना होता है यहाँ पे टू है, ऑक्सीजन का मास कितना होगा सिक्सटीन, और टू ऑक्सीजन है तो कितना हो जाएगा यहाँ पे थर्टी टू हो जाएगा। तो इनका जो कॉम्पोजिशन है वो फिक्स रहेगा, इसको आप होल नंबर में चेंज कर सकते हैं and this ratio will never ever change, right. So this is the pure substances. Now the characteristics of pure substances. Characteristics क्या है प्योर सब्सटेंसेस के? So a pure substances is a homogeneous in nature. क्योंकि प्योर सब्सटेंसेस में हमें एक अलग से बाउंड्रीज नहीं नजर आनी चाहिए, हमें ऐसा दिखना नहीं चाहिए कि हमने कुछ मिलावट की है, वो बिल्कुल एक, हम ऐसा बोल सकते हैं बिल्कुल एक जैसा दिखना चाहिए, एक होमोजीनियस नेचर का होना चाहिए। So pure substances homogeneous in nature. A pure substance has a definite set of properties. इनकी क्या है, जो प्रॉपर्टीज है वो फिक्स होनी चाहिए, डेफिनेट होनी चाहिए, and the composition of pure substances can not be altered by any physical mean. जो प्योर सब्सटेंस है उसको हम फिजिकल मेथड से फिजिकली सेपरेट नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते, ऑल्टर नहीं कर सकते। हाँ, केमिकली हो सकता है, but we can not change physically. Clear? तो ये सारी बात थी प्योर सब्सटेंसेस की। क्लियर? यहाँ पे हमने classification देखा था, राइट। नेक्स्ट क्लास में हम जानेंगे एलिमेंट्स के बारे में, देन कंपाउंड्स, फिर हम आएंगे इम्प्योर सब्सटेंस के बारे में। तो आपको इसी तरीके से वीडियोस मिलती रहेंगी। क्लियर है? आई होप कि आज का लेक्चर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप पढ़ते रहिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.